नमस्कार जोहार मसंजे और आप देख रहे हैं न्यू जोहरकन चलिए जानते हैं सुबा से लेकर साम तक की तमाम बड़ी कवरको जोहरकन में पिछले 24 घंटे में कोरोना के एक भी मरीच नहीं मिले हैं बाउजूद राज में कोरोना मरीचों के मिलने का सिलसला जारी है राज में पिछले 24 घंटे में कोरोना से मातर आठ लोग स्वास्त हुए हैं इसके विफरीत राज के पांच जिले में कोरोना के दस नहीं मरीच मिले हैं धनबाद में सबसे अधिक छा नहीं केस मिले हैं राज में कोरोना के सक्रिये 78 मामलों में सबसे अधिक 32 राची में सक्र कर रहा या काम जार्खन में 5 अपरिल से अस्कूल चले चलाएं अभ्यान चले गा या भ्यान 4 माई तक चले गा इसमें प्राइमरी अस्कूलों के बच्चों को सत परतिसत नमांकन सुनक्चित किया चाएगा कोरोना की वज़े से दोशालबाद बच्चे अस्कूल जा पा रहे हैं ऐसे में उनके लर्निंग लॉस को कम करने के लिए समुदाय को भी सन्विदन सेल बनाएंगे बच्चों के मातापिता, आईभावक, सिक्षक और विद्धाले परबंधन समेती के आपसी समन्वे से इसे पूरा किया चाएगा इसके लिए जार्खन सिक्षा परियोचना परिश्रद की राजे परियोचना निदेशक की रनकुमार पासी ने सभी जिलों को निर्देश दे दिया है मुक्यमंत्री ने केंद्र से फिर मांगा जार्खन का बकाया जार्खन में काररत कोल इंडिया की सहाइक कमपनियों सिसियल, बिसिसियल और इसियल पर राजसरकार का विभिन मदों में एक लाग शातिसा जार कोड रुपे बकाया है मुक्यमंतरी हेमंत सोरे ने इस बकाय का भुकतान करने की पहल के लिए दो मार्च को केंदरिये कोईला मंतरी परलहाद जोसी को लिखे पत्र को सोसल मेडिया पर सारुजनिक किया है सीयम ने लिखा है कि भारी बकाया लंबित रहने के कारण जारकन घोर आर्थिक संकट से गुजर रहा है इस से लोग के समाजिक आर्थिक विकास जुड़ी योजनाई और गतिविधी परभावित हो रही है सीयम ने केंद्रिय मंद्री से इस मामले में दखल देतो हुए कोईला कमपनियों से जारकन का बकाब भुकतान करने की पहल करने का अगरा किया है जारकन के पलामू में संसनी खेज वारदात पिता महला को लेकर हुआ फरार पती ने आवाज उठाई तो दो बेटों ने फासी पर लटकाया जांच सुरू जारखन के पलामु में संसनी केच मामला सामने आ है आरोफे की एक वाक्ती को दो लोगों ने फांसी पर लटका कर मारने का प्रयास किया मामला जीले के, पाटन भाना चितर के, पाले गाउं का है मुकेस कुमार महता नाम के वक्ति को अपने हग की आवाज उठाने के बदले तालीबानी तरीकिस्ति सजा देने की कोसिस हुई है आरोप गाउं के ही रहने वाले रभी पासवान और सासी पासवान पर लगा है पुलिस इनकी तलास कर रही है पीडित ने पुलिस के समक्ष दिये गए अपने बयान में कहा है कि चंदर देव पासवान नाम का व्यक्ति करीब एक हपता पहले उसकी पतनी को लेकर फरार हो गया इसका विरोध करने पर चंद्रदेव पासवान के दो बेटों ने घर में घोसकर उसे फासी पर लटका दिया, नियाई की मांग करने के बदले यसा चा दी गई, एन मौके पर पीडित की बेटी मौके पर पहुँच गई, पिता को घर के अंदर फंदे से लटाकता हुआ देख राजे के 203 कस्तुर्बा गांधी बाली का विद्धाले और 57 जारकन बाली का आवास्य विद्धाले के सिक्छकों के मांदे में बेस फिजदी की ब्रिधी की गई है, जारकन सिक्छा पर्योजना ने इससे लेकर पत्र जारी कर दिया है, पर्योजना निदेशक द्वारेज जीलों को भेज गए पत्र में विद्धाले के पूर्न कालिन वा अंस कालिन घंटी अधारित सिक्छकों के मांदे में बेस फिजदी की बढ़ोतरी की जानकारी दी गई है, मांदे बढ़ोतरी एक अप्रिल 2021 से परभावी होगी, विद्धालेों में घंटी अधारित वैसे स जाता है, उन्हें अब मिलने वाली रासी में बेस फिजदी बढ़ोतरी के साथ मांदे का भुकतान किया जाएगा, असकुलों में परिचाएं खत्म होने के बाद ही होगा, असकुलों में होने वाली नववी, मेट्रिक और इंटर की परिचा समापतों होने के बाद ही, पंचाद चुनाओ कारे में लगा जाता है, इस पर राज निर्वाचन अयोग मन्तन कर रहा है, अयोग सभी तरह की परिचाओं का सेड्यूल देख रहा है, जब असकुल और सिक्षक खाली होंगे, तभी पंचाद चुनाओ कराए जाएगा, फिलाल 20 अप्रिल तक मेट्रिक और 25 अप्रिल तक इंटर की परिचा होगी, इसके बाद 9B की परिचा होनी है, हलाकि 9B की परिचा के लिए तिथी की घोशना अब तक नहीं हुई है, परिचा सेड्यूल में सिक्षकों के साथ, दर्ण अधिकारी वा पुलीस बल भी तैनाद किये जाते हैं, ऐसे में उनकी उपलब्दता भी देखी जाएगी, इस दौरान पर्वतहवार की तिथियां भी देखी जाएगी, इस बात का भी ख्याल रखा जा रहा है कि चुनाओ से किसी भी हाल में विद्यार्थियों की परिचा बाधित ना होूँ मार्थ तक करीब 100 खधानों का टेंडर जारी हो जाएगा, बताये गया है कि जैसे जैसे खधानों की भूतात्विक रिपोर्ट बन कर आ रही है, वैसे वैसे खानविभाग निलामी का टेंडर जारी करता जा रहा है, इधर जारखन राजे पर्थर विवसाई संग राजे सर करकार ने दोवस का एक्स्टेंशन दिया था, पर एक्स्टेंशन मिलते ही सीटियो वा अनजोय परक्रिया में समय लगिया, इस दोरान कोविड काल भी आ गिया, इस कारण खधानों में काम सुरू भी नहीं हुआ कि दोवर्सों के अवधी पूरी हो गई हैदराबाद में सड़क हाथसे में ग्रिडी के मजदूर की मौत, ग्रेंड होटल में करता था काम, ओटो ने मारी टक कर, इलाज के दोरान तोड़ा धम, जारकन के ग्रिडी के गामा इलाके के महसपूर गाउं के रहने वाले मजदूर कपेल यादो की हैदराबाद में राहत विदेश जाने वालों को एहतियाती डोज देने की तैयारी, सरकार सिक्छा, रोजगार खेलकुद आदी के लिए विदेश जाने वालों को जल्द कोरोना टीके की एहतियाती खुराक देने की अनुमती दे सकती है। राविदन प्राप्त हुआ है, हलाकि स्वास्त मंत्राले की और से कोई आधिकारिक निर्देश जारी नहीं किया गया है, मौजुदा निर्देशों के ताहत दूसरी खुराग दिये जाने की, जो तारिक से नौ महिने बाद जो खुराग दिये जाती है। सव गाउं के ही एक पेड में फंदे के सहारे लटक रहा था, सुबह खेत जाने के लिए निकले, लोगों ने लास को देखा, इसके बाद पुलिस और परिजनों को घटना की जानकारी दी गई। सुबह के 635 प्लस टू असकुलों में सिर्जित होंगे नय पद, जारकन के 635 प्लस टू असकुलों में नय विसयों के सिक्छकों के पद सिर्जित किये जाएंगे, नागपूरी, संथाली, कम्प्यूटर, साइन्स समयद अन्य विसयों के सिक्छकों के पदों के सिर्जन की प्रक्रिया सामिल होगी, इसके लिए सभी जिलों में असकुली सिक्छा, वासाक चरताएवग ने रिपोर्ट तलब की है, तो ये थी आजकी जारकन के टॉप बड़ी खबरे, इसी तरह जारकन की हर चोटी बड़ी खबर देखने के लिए,